Hello everyone, welcome back to our YouTube channel MLuckypandey. So आज हम बात करने वाले हैं आखिर क्यों AIIMS दिल्ली ने कल जो अर्जेंट में नोटिस निकाला है regarding the result of Norcet 2021, आखिर उन्होंने पे ऐसा क्यों किया, उन्होंने इतने अर्जेंट में वो नोटिस क्यों निकाला है, तो उसका रीज़न हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। और बाकी काफ़ी चीज़ें हैं, काफ़ी बच्चों के दिमाग में डाउट चल रहा है, जो अब काफ़ी कैंडिडेट्स ने जो कैट का दरवाज़ा खटखटाया है रिगार्डिंग Norcet 2021 के कुछ इश्यूज़ को लेकर, वो कोर्ट में गए हैं, तो उस पर काफ़ी बच्चों के डाउट्स आ रहे हैं क्या जो रिज़ल्ट है जो AIIMS ने फर्स्ट एलोकेशन सीट का कर दिया है उसमें क्या चेंजेस आएंगे, सेकंड राउंड में सेकंड राउंड होगा या नहीं होगा, तो काफ़ी लोगों के डाउट्स आ रहे थे, तो मैं वो क्लियर करने के लिए ये वीडियो है, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी वीडियो की हर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए अब बात कर लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो नोटिस है ये छब्बीस बत्तीस से लेकर ये जो केस है छब्बीस सत्ताईस तक का है। बेसिकली ये जो नोटिस है ये कोविड नाइन्टीन तो आपने सुना ही होगा कितने बड़े दौर से हम गुजरे हुए हैं। अब कोविड नाइन्टीन में बेसिकली ये हुआ था, जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये कहा था कि जो कैंडिडेट्स ने हंड्रेड डेज़ की ड्यूटीज़ करी है कोविड नाइन्टीन से, तो उन एप्लीकेंट को, उन कैंडिडेट्स को किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट में जो वैकेंसीज निकलेंगी उसमें आपको प्रायोरिटी दी जाएगी। ठीक है, थोड़ा बात को समझने की कोशिश करिएगा, बात है क्या एग्जैक्टली। ठीक है, देखिए ये जो नोटिस में निकाला था श्री हमारे प्रधानमंत्री ने नरेंद्र मोदी ने, जो हंड्रेड डेज़ की कोविड नाइन्टीन में ड्यूटीज़ करेगा उनको किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट की जो वैकेंसी निकलेगी उसमें प्रायोरिटी दिया जाएगा। ठीक है, इस नोटिस में ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है कि जो क्वालिफाइड कैंडिडेट्स भी नहीं होंगे उनको भी रिलीफ दिया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे बस ऐसा लिखा गया है उनको प्रायोरिटी दी जाएगी, जो NotQualifiedCandidates हैं उनको रिलीफ दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, उनको ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है इस नोटिफिकेशन में। आप देख सकते हैं पूरा नोटिफिकेशन, ये पूरा नोटिस आप पढ़ सकते हैं। मैं इस ये पीडीएफ भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप वहां से इसको बहुत अच्छे से एक बार दोबारा देख सकते हैं। बाकी ठीक है, ये था नोटिस। तो इस चीज़ को लेकर काफ़ी कैंडिडेट्स ने कैट का दरवाज़ा खटखटाया है, वो अपनी इस चीज़ को लेकर कोर्ट में गए हैं Norcet 2021 के रिगार्डिंग।
तो अगर देखिए मैं उन आ, उनको यही बोलूँगी, क्या ये जो बात थी कोविड नाइन्टीन को लेकर हंड्रेड डेज़ की ड्यूटी को, यहाँ पे ऐसा कहीं मेंशन नहीं है जो नॉट क्वालिफाइड कैंडिडेट्स हैं उनको रिलीफ दिया जाएगा। सो, अब इस चीज़ का क्या फ़र्क पड़ने वाला है कि, आ, आपके आ, सीट एलोकेशन के, जो फर्स्ट टाइम तो निकाल दिया है, फर्स्ट राउंड की सीट एलोकेशन हो चुकी है, AIIMS ने निकाल चुकी है। अब AIIMS को डिसाइड करना है कि आखिर वो क्या करता है, क्या फ़ैसला लेता है, वो भी AIIMS का फ़ैसला भी आपके कोर्ट के फ़ैसले पे आता है। जो भी ये कैंडिडेट्स गए हैं अपनी चीज़ों को लेकर, क्या इस बार उनका उनको पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलता है कोर्ट की तरफ से, क्या वो केस जीत कर आते हैं या नहीं जीत कर आते हैं, तो उसी के फैसले पे AIIMS डिसाइड करेगा कि आखिर उनको क्या करना है। देखिए अभी एग्जैक्टली हम कुछ कह नहीं सकते जब तक कोर्ट का कोई फैसला नहीं आ जाता। एग्जैक्टली तो हमें भी नहीं पता है कितने कैंडिडेट्स हैं, क्या इशू लेके गए हैं, क्या उन्होंने दोबारा एटी ट्वेंटी के इश्यूज़ को उठाया है या नहीं उठाया है, और भी सारी काफ़ी चीज़ें हैं इस चीज़ की लेकर, और भी काफ़ी इश्यूज़ वो उठा सकते हैं कोर्ट के अंदर। वो ये कैंडिडेट्स, शायद कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो ये चाहते हैं, जो क्वालिफाइंग बेसिकली जो Aiims Norcet की अगर हम बात करें, ठीक है, Aiims Norcet की बात करें क्वालिफाइंग मार्क्स की, अगर ओबीसी कैटेगरी की हम बात करें तो 90 मार्क्स चाहिए होते हैं और 200 में से जनरल कैटेगरी की बात करें तो 200 में से 100 मार्क्स चाहिए होते हैं। एस सी एस टी की बात करें तो 80 मार्क्स चाहिए होते हैं टोटल क्वालिफाई करने के लिए। तो काफ़ी कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो कोर्ट से ये भी कह रहे हैं कि उनको एटलीस्ट जिन्होंने 100 डेज़ की ड्यूटीज़ करी है कोविड में, उनको एक दो मार्क्स का रिलैक्सेशन मिले ताकि वो उनकी सीट बन सके AIIMS में और वो आ, उनको सीट मिल सके AIIMS में और वो as a nursing officer AIIMS में काम कर सके। तो उनकी ये भी एक मांग है जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सामने रखी है, कैट के सामने रखी है, वो चाहते हैं ये पूरी हो। बेसिकली अब डिपेंड ये करता है क्या कोर्ट उनकी इस बात को मानती है, इस बात को मान के वो क्या फैसला निकालती है, ठीक है। तो आज इस केस की सुनवाई है, देखिए होपफुली जो एकदम सही करेक्ट फैसला हो कोर्ट वही ले और पॉजिटिव में ले। अब बात ये आ जाती है, देखिए जो 80-20 रेशियो है वो तो रहेगा ही, ठीक है, वो अलग बात है। अब ये दोबारा एक बार उस मुद्दे को उठाते हैं तो मेरे को नहीं लगता कि कोर्ट उस चीज़ को जाएगी जब उन्होंने एक डिसीजन ले लिया है। 80-20 रेशियो तो रहेगा ही रहेगा। बाकी अब कोर्ट एक बार दोबारा क्या करती है वो फैसला आने के बाद ही कुछ कहना सही होगा, ऐसे अपने आप से कुछ कहना आ, बिल्कुल सही नहीं होगा अभी जब तक कोर्ट का कोई फैसला नहीं आ जाता। बाकी रही देखिए अगर AIIMS की हम बात करें तो।
अगर रिज़ल्ट पॉजिटिव में आता है, अगर वो केस जीत जाते हैं जो कैंडिडेट्स लेके गए हैं जिनको प्रायोरिटी चाहिए, तो एम्स दो चीज़ें कर सकता है। या तो फिर फर्स्ट राउंड की एलोकेशन का रिज़ल्ट में मॉडिफिकेशन कर सकता है, थोड़े सा ऊपर नीचे हो सकते हैं जो कैंडिडेट्स हैं, ऊपर नीचे थोड़ा एम्स हो सकते हैं। बाकी ये थोड़ा मुश्किल ही है, क्या इतने सारे कैंडिडेट्स को ऑलरेडी उन्होंने सीट एलोकेशन का रिज़ल्ट निकाल दिया है, एम्स से भी काफ़ी प्रेशर है उनको, बीएससी नर्सिंग के जो इस वक्त काउंसलिंग चल रही है उसकी भी पूरी करनी है और फिर नॉर्सेट की भी है, तो काफ़ी प्रेशर है। तो मेरे को वो कम ही चांसेस लगते हैं कि वो उसमें चेंजेस लाएगा। बाकी ये जो कैंडिडेट्स हैं जो ये कोर्ट में गए हैं जिनको प्रायोरिटी चाहिए, तो शायद वो ऐसा कर सकते हैं कि उनको सेकेंड राउंड में प्रायोरिटी दे दें, ठीक है। अगर कोर्ट ये कहता है कि नहीं भाई इनको फर्स्ट राउंड में ही प्रायोरिटी दी जाए, तब वो शायद चेंजेस लेकर आए एम्स, बाकी शायद वो सेकंड राउंड में उन कैंडिडेट्स को प्रायोरिटी दी जाए। बाकी अभी कुछ नहीं कह सकते कि क्या डिसीजन होगा, क्या कोर्ट का फैसला क्या आएगा, एम्स क्या ले सकता है, तो उस जब फैसला आ जाएगा तभी कुछ सही होगा इसके बारे में कहना। तो मैं आपको यही बोलूँगी क्या जो कैंडिडेट्स का राउंड वन में आ गया है तो आपको इतने डरने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा ऊपर नीचे हो जाएगा, पर ऐसा नहीं है कि आपको अलॉट कर दी है। देखिए एक, एक बार ऐसा नहीं हो सकता कि गवर्नमेंट ने आपको सीट दे दी है, गवर्नमेंट जॉब दे दी है, उसके बाद आप वो आपसे छीन लेंगे, नहीं, ऐसा तो कुछ होने वाला नहीं है। इसके चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम है। वो बहुत ज़्यादा अगर प्रेशर बनाया जाता है तब जो सीट एलोकेशन का फर्स्ट राउंड का है उसमें चेंजेस आएंगे। बाकी ऐसा ही होगा कि सेकेंड राउंड में उनको प्रायोरिटी दे सकते हैं। अब डिपेंड करता है क्या कोर्ट क्या निकालता है, क्या फ़ैसला देता है, क्या उनको फर्स्ट में प्रायोरिटी देनी है या फिर सेकंड पे देनी है, या फिर जो भी उनका डिसीजन आता है कोर्ट का तो उसको ही लेके एम्स फॉलो करने वाला है। तो मैं आपको यही बोलूँगी क्या इससे रिलेटेड अब आज जैसे कि इसकी हेयरिंग है, इसकी हेयरिंग बेसिकली ट्वेंटी फोर को होने वाली थी, पर उसकी हेयरिंग नहीं हो पाई। जिस बैच के सामने वो हेयरिंग होने वाली थी वो एबसेंट थी, उनकी वजह से इसीलिए हेयरिंग को पोस्टपोन कर दिया गया था। तो आज उसकी हेयरिंग है, क्या रिज़ल्ट आता है, कैसी चीज़ें होती हैं, क्या उन कैंडिडेट्स की जो डिमांड्स है वो पूरी करता है कैट या नहीं करता है, क्या डिसीजन लेता है सुप्रीम कोर्ट का, क्या डिसीजन आता है उस पर एम्स पे, फिर उसके बाद एम्स क्या लेता है, क्या वो अपने जो फर्स्ट राउंड की सीट एलोकेशन का है उसमें मॉडिफिकेशन करेगा या नहीं करेगा, तो वो उस पर डिपेंड करने वाला है, ठीक है। तो वो देखेंगे, वो इंतज़ार करते हैं। मैं जैसे ही कोई अपडेट आती है मैं आपको वीडियो के थ्रू आपको बताऊंगी, जल्द से जल्द बताने की कोशिश करूंगी। और इससे पहले आप सबसे पहले आप हमारे चैनल को Subscribe कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि जैसे भी कोई अपडेट आती है, जैसे भी क्या रिज़ल्ट आया है, मैं आपको उसके बारे में तुरंत बताऊंगी, तुरंत वीडियो को अपलोड करने की कोशिश करूंगी मैं। तो उससे सबसे पहले आप हमारे चैनल को Subscribe कर लें ताकि आपको फटाफट से पता चल जाए चीज़ें। चलिए, thank you.